यहुदा की पत्री पहला अध्याय हैं, दया, और शांती, और प्रेम, तुमें बहुतायत से प्राप्त होता रहे हे प्रियों, जब मैं तुमें उस उध्दार के विशे में लिखने में अत्ययंत परिश्रम से प्रियतन कर रहा था, जिसमें हम सब सहबागी हैं तो मैंने तुम्हें यो समझाना अवश्यक जाना कि उस विश्वास के लिए पूरा यत्न करो जो पवित्र लोगों को एक ही बार सौपा गया था क्योंकि कितने ऐसे मनुश्य चुपके से हम में आ मिले हैं जिनके इस धंड का वर्नन पुराने समय में पहले से ही लिखा गया था ये भक्तिहिन है और हमारे परमेश्वर के अनुग्रह को लुच्पन में बदल डालते हैं और हमारे अद्वईत, स्वामी और प्रभुईश्य मसी का इंकार करते हैं पर्यध्यपी तुम सब बात एक बार जान चुके हो तो भी मैं तुमें इस बात की सुधी दिलाना चाहता हूं कि प्रभु ने एक कूल को मिस्र देश्य चुडाने के बाद विश्वास न लाने वालों को नाश कर दिया फिर जिन स्वर्गदूतों ने अपने पद को स्थिर न रखा बरन अपने निज निवास को छोड़ दिया उसने उनको भी उस फिशन दिन के न्याय के लिए अंदकार में जो सदाकाल के लिए है बंधनों में रखा है जिस रिती से स्रदोम और अमोरा और उनके आसपास के नगर जो इनके नाई विविचारी हो गए थे और पराय शरीर के पीछे लग गए थे आग के अनंत दंड में पढ़कर दृष्टांथ धेरे हैं उसी रिती से ये सुपनदर्शी भी अपने अपने शरीर को अशुद्ध करते और प्रभुता को तुछ जानते हैं और उन्चे पदवालों को भूरा भला कहते हैं परन्तु प्रधान स्वर्गदूद मिकाईल ने जब वो शैतान से मुसा की लोत के विशे में वाद विवात करता था तो उसको बुरा भला कहके दोश लगाने का साहस न किया पर यह कहा कि पर यह लोग जिन बातों को नहीं जानते उनको बुरा भला कहते हैं पर जिन बातों को अचेतन पश्यों की नाई सुभाव ही से जानते हैं उनमें अपने आपको नाश करते हैं उन पर हाय कि वे कैन की सी चाल चले और मजदूरी के लिए बिलाम की नाई भरस्ट हो गए हैं और कोरह की नाई विरोध करके नाश हुए हैं ये तुम्हारी प्रेम सभावों में तुम्हारे साथ खाते पीते समुत्र में छिपी हुई चटान सरीखे हैं और बे धड़क अपना ही बेट भरने वाले रखवाले हैं वे निर्जल बादल है जिने हवा उधाले जाती है पत जड़ के निश्फल पेड़ है जो दो बार मर चुके हैं और जड़ से उखड गए हैं ये समुत्र की प्रचंड खिलकोरे हैं जो अपनी लच्चा का फेन उच्छालते हैं ये डावा डोल तारे हैं जिन के लिए सदा काल तक घोर अंदखार रखा गया है और हनोक ने भी जो आदम से सात्वी पीड़ी में था इनके विशे में ये भविश्यद्वानी की की देखो प्रभु अपने लाखों पवित्रों के साथ आया के सब का न्याय करे और सब भक्तिहीनों को उनके अभक्ति के सब कामों के विशे में जो उन्होंने भक्तिहीन होकर किये हैं और उन सब कठोर बातों के विशे में जो भक्तिहीन पापियों ने उसके विरोध में कही हैं दोशी ठहराए ये तो असंतुष्ट गुड़कुड़ाने वाले और अपने अभिलाशाओं के अनुसार चलने वाले हैं और अपने मुझ से घमंड की बातें बोलते हैं और वे लाब के लिए मुझ देखी बढ़ाई किया करते हैं पर हे प्रियों तुम उन बातों को स्मर करन रखो जो हमारे प्रबु ईश्यु मसी के प्रेरित पहले कह चुके हैं वे तुम से कहा करते थे कि बिछले दिनों में ऐसे ठट्टा करने वाले होंगे जो अपने अभगती के अभिलाशाओं के अनुसार चलेंगे ये तो वे हैं जो फूट डालते हैं ये शारिरिक और पवित्र आत्मा में प्रार्थना करते हुए अपने आपको परमेश्वर के प्रेम में बनाए रखो अनंत जीवन के लिए हमारे प्रबु ईश्यु मसी की दया की आशा देखते रखो और उन पर जो शंका में हैं दया करो और बहुतों को आग में से जपड कर निकालो औ परन उस वस्तर से भी घ्रणा करो जो शरीर के द्वारा कलंकित हो गया है अब जो तुमें ठोकर खाने से बचा सकता है और अपनी महिमा की भर्पुरी के सामने मगन और निर्दोश करके खड़ा कर सकता है उस अद्वेत परमेश्वर हमारे उध्थार करता की महिमा और गव हो और युगान युग रहे आमीन